बिहार सरकार के जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा पहुंचे बरौनी प्रखंड अंतर्गत सिमरिया गंगा घाट निर्माणाधीन कार्यों का लिया जायजा। विदित हो कि बिहार सरकार के द्वारा करोड़ों की लागत से बरौनी प्रखंड अंतर्गत सिमरिया गंगा घाट के सौंदर्यीकरण हेतु कई योजनाओं को क्रियान्वित किया जा रहा है, जिसका काम तेजी से चल रहा है। इन तमाम कार्यों की जो देखरेख है वह स्वयं जिला पदाधिकारी बेगूसराय रोशन कुशवाहा कर रहे हैं एवं उनके अधीनस्थ कई अधिकारी हैं जो लगातार अपनी देखरेख में इस कार्य को यहाँ पर करवा रहे हैं और कार्य बखूबी सुनियोजित तरीके से संपन्न हो रही है, आगे बढ़ रही है। तस्वीर इसी सिमरिया गंगा घाट से है, जहां रविवार को बिहार सरकार के जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा पहुंचे। हालांकि उनके साथ बेगूसराय जिला पदाधिकारी रोशन कुशवाहा एवं विभाग के कई वरीय अधिकारी मौजूद रहे। तमाम लोग सिमरिया गंगा घाट पहुंचकर सबसे पहले मां गंगा के तट पर पहुंचकर पूजा चंदन वंदन किए और उसके बाद निर्माणाधीन योजना का एक एक करके उन्होंने जायजा लेना शुरू किया। कौन सी योजना कहां तक क्रियान्वित हुई, किस कार्य में कितना गुणोत्तर वृद्धि हुई है, उसका शेष कितना काम बचा हुआ है, एक एक कामों का मंत्री ने जायजा लिया। संबंधित जो अधिकारी थे उनसे बुलाकर पूछताछ भी किया। वहीं इन चीज़ों की भी जानकारी ली गई कि कितने दिनों के अंदर यह काम पूरा हो जाएगा, साथ ही उस कार्य की गुणवत्ता क्या है, क्या किसी प्रकार की अवैधानिक चीज़ें तो नहीं हो रही है, क्या विभाग के जो इंजीनियर, जो अभियंताओं ने इन चीज़ों को निर्धारित किया है कि किस प्रकार काम होने चाहिए, वहाँ पे कौन-कौन सी चीज़ें लगाई जाएगी, किस चीज़ को कहाँ पर लगाया जाएगा, उन तमाम चीज़ों का बड़ी बारीकी से उन्होंने जायजा लिया। विदित हो कि मंत्री संजय कुमार झा जो लगातार इन चीज़ों को लेकर काफ़ी सुर्खियों में रहते हैं कि सरकार के अधीनस्थ उनके विभाग के अनुरूप जो भी काम हो रहा है, पूरे बिहार में कहीं भी आयोजित हो रहा है तो वह स्वयं उसका लगातार दौरा करते रहते हैं। यदा कदा वो उस समय पहुंच जाते हैं जब काम में वहाँ के मजदूर व्यस्त रहते हैं और चुपके से वह पहुंचकर वहाँ की गुणवत्ता को जांचना परखना शुरू कर देते हैं। पत्रकार को संबोधित करते हुए श्री झा ने बताया कि हमारा प्रयास है कि सिमरिया गंगा तट अपने आप में मिथिला की पौराणिक परंपरा व्यवस्था विचारों को समायोजित करके सांस्कृतिक विरासत और धार्मिक प्रादुर्भाव को एकत्रित करता है, जिसके कारण यह अपने आप में काफ़ी अलौकिक है और मेरा संबंध भी इस मिथिला से रहा है। विदित हो कि मिथिला अपने आप में कई चीज़ों को बसाए हुए है, रचाए हुए है और इसकी आत्मा तो साक्षात इन विदेह राज की अभूतपूर्व जन अभूतपूर्व जननी के रूप में जानी जाती है।
और सिमरिया गंगा घाट पर जो योजना चल रहा है उसमें बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, जिनका बहुत बड़ी एक संकल्प कहें, एक प्रतिज्ञा कहें तो वह है कि उन्होंने सिमरिया गंगा घाट को पूर्ण रूप से सौंदर्यीकृत करके इसे अद्भुत रूप से सजाने का जो प्रण लिया है, धीरे धीरे वह साकार होता नजर आ रहा है। इसी की कड़ी में जब भी मुझे अपने दैनिक कार्यों से छुट्टी मिलती है तो मैं कहीं इधर उधर जाने के बजाय सिमरिया पहुंच जाता हूं और यहां आकर जब निर्माणाधीन यो, इन योजनाओं को देखता हूं तो आत्मसंतुष्टि होती है। हमें लगता है कि नहीं, मेरे विभाग के अधीनस्थ जो काम हो रहा है वह काम बखूबी खूबसूरती के साथ संपन्न हो रहा है और इसमें जो लोग लगे हुए हैं, चाहे वह विभाग के अधिकारी हों, विभाग के कर्मचारी हों, कर्मी हों या फिर यहाँ काम करने वाले जो दैनिक मजदूर हो, ये लोग पूरी तन्मयता के साथ, तत्परता के साथ यहाँ काम कर रहे हैं। और यहाँ जिन चीज़ों को लगाया जा रहा है, जिसका उपयोग किया जा रहा है, वह भी ठीक ठाक है, क्योंकि मैंने एक एक चीज़ों का बड़ी बारीकी से स्वयं जायजा लिया है। चाहे यहाँ उपयोग किए जा रहे इस निर्माण निर्माण कार्य में जिन वस्तुओं को लगाया जा रहा है उसकी भी स्थिति बिल्कुल ठीक है, क्योंकि साथ के जो अधिकारी हैं उन लोगों के पास अलग अलग विषयों का ज्ञान है, विभागों का अनुभव है और वो लोग जांच के परख के उन चीज़ों की सत्यता को प्रमाणित करते हैं। बरौनी से अनंत कुमार की रिपोर्ट।